Welcome to lingcho. जैसे आपने थंबनेल में देखा है, हम आज bugun के बारे में थोड़ा कुछ जानने की कोशिश करेंगे। तो let us continue. तो आप यहाँ पे देख सकता है, ये है bugun, bugun का ट्रेडिशनल अटायर। फिर उसके बाद bugun को फॉर्मरली हम लोग कोवा बोल के जानता था, ठीक है। Kowa and bugun both are same thing, okay. और उसके बाद bugun जो जनरली इनहेबिट करता है West Kameng district of Arunachal Pradesh में, जो कि हम अभी मैप देखिएगा। I am, हम हमेशा आपको ये मैप को इसलिए दिखाता है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप bugun tribe के बारे में नहीं बल्कि जो Arunachal Pradesh है उसका मैप कैसा दिखे और West Kameng कहाँ पे है वो आपको अच्छी तरह से याद हो जाए। तो ये है इंडिया का मैप। इसका ईस्टर्न मोस्ट स्टेट है Arunachal Pradesh, और जब हम उसे जूम करेंगे तो it looks like this. And वहाँ का western most, one of the western most district is West Kameng, which is coloured in red, maroon colour में है, सॉरी, और रेड, रेड बोलने से भी होगा। तो this is West Kameng. यहाँ पे एक tribe निवास करता है जिस tribe का नाम है bugun tribe. ये tribe एक्चुअली में बहुत एक छोटा जाति है, जनजाति है, ठीक है। और ये tribe अप्रोक्सीमेटली 2011 सेंसस के मुताबिक 2000 पॉपुलेशन है केवल इनका population. So let us proceed. Our next point is, ये bugun जो है एक छोटा जाति है। That is why एक Arunachal Pradesh में एक bugun लियोचिचला बोल के एक पक्षी का जनजाति पाया जाता है। ये bugun tribe के नाम से ही इस पक्षी का नाम रखा है, क्योंकि जहाँ पे bugun रहता है वहीं पे ये पक्षी भी मिलता है, ठीक है। एंड this is, ये जनजाति, ये चिड़िया का जो जनजाति है पक्षी का, ये भी इतना कम है कि अभी मे बी वहाँ से उसको एक्सटिंक्ट बोल दिया बोलने से भी होगा। You will rarely find this bird. So next point is descendants of single forefather Achin Pumpulua. हमारा ये जो bugun है, ये, ये लोग खुद को मानता है कि ये लोग का जो फोर फादर था वो है Achin Pumpulua. So next, they speak bugun language. वो लोग bugun लैंग्वेज स्पीक करता है, ठीक है। एंड उससे पहले कोवा लैंग्वेज भी बोलता था। Right now it is generally it is called bugun language, belongs to bugun tribe. Next, Traditionally they follow animistic religion. अपना एनिमिस्टिक रिलीजन वो फॉलो करता है। एनिमिस्टिक रिलीजन बोलने से, एनिमिज्म बोलने से वो रिलीजन है जिसमें एक they believe everything has its life. जैसा कि पत्थर हो गया उसमें लाइफ है, अर्थ है उसमें लाइफ है, पानी है उसमें लाइफ है। That belief system is called animism. तो bugun का जो ट्रेडिशनल रिलीजन है वो एनिमिज्म है। बट आजकल आप देखा जाए तो bugun को क्रिश्चियन में भी पाया जा, क्रिश्चियन में भी मिलेगा, बुद्धिज़्म एंड बाकी ट्राइब में भी, हाँ, बाकी रिलीजन में भी आपको मिलेगा। That is Holi मतलब इन्फ्लुएंशियल ना bugun गवर्नमेंट। ओके, bugun का एक अपना ट्रेडिशनल विलेज काउंसिल है जिसका नाम है निमियांग। ओके, निमियांग जो हर एक प्रॉब्लम्स को, हर एक गवर्नमेंट सिस्टम को निमियांग जो टेक केयर करता है। और उसके बाद निमियांग का जो काउंसिल है उसको हेड करता है थापको, थापको, ठीक है, पता नहीं प्रोनाउंसिएशन आप कैसे करेगा। और ये जो थापको का जो ये हेड है, this is not hereditary, जिसके पास economically, economical social knowledge knowledgeable person, जिसका पास एबिलिटी है, फिजिकल बॉडी है, स्ट्रॉन्ग बॉडी है, that person generally acquires the position of Thap Bko, ठीक है। And this Thap Bko heads the village council of Nimiang of Bugun community. और उसके बाद ये अपना socio political administrative decision making system को निमियांग कौन करता है, हेड करता है, ठीक है। और उसके बाद bugun का जो एक फेमस फेस्टिवल है, जिस फेस्टिवल का नाम है फामको, फामको सोवाई। फामको यानी कि harvesting festival. Pham means mountain, खो मीन्स वाटर या फिर आप रिवर कह सकते हैं, जिसमें दे बिलीव कि एक बेनेवोलेंट गॉड है जो मैनिफेस्ट करता है अपना ये जो bugun tribe है उनके लिए, जैसे कि अर्थ से, अर्थ और अर्थ फॉर एग्जांपल माउंटेन और पानी से हम लोग जिंदा रहता है, ठीक है। That is why in that manner everything has life and that God हम लोग को पानी और अर्थ देके हमें जिंदा रखता है। That is why they follow this festival called Pamko festival, जिसमें जो कि बेसिकली एक ट्रेडिशनल, अरे नॉट ट्रेडिशनल, बेसिकली एक हार्वेस्टिंग फेस्टिवल है, ठीक है। और इस प्रकार से they welcome everyone to join them in their Pamko festival. Now next, next and last point is, एक डांस है जो कि बहुत फेमस है इन bugun कम्युनिटी और bugun tribe में, जिस डांस का नाम है गास योशियो। इस गास योशियो में what they do is, गास योशियो का मतलब ही है कि कम लेट्स डांस। तो इसमें ये लोग एक लाइन में करा करके मतलब one by one they go goes forward and वो अपना स्टेप्स दिखाता है ताकि वो uh, खुश कर सके जो आपका बेनेवोलेंट गॉड है जो उसको टेक केयर करता है। तो इसी प्रकार से they celebrate their festivals and perform their Gas Yosio dance. So आज का हमारा bugun tribe के बारे में बस इतना ही। और I would like to say, अगर आपको इसका ये जो अभी मैंने pdf बनाया है इसका आपको pdf चाहिए तो आप इसको डिस्क्रिप्शन में जाके DOWNLOAD करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। बाय।